A letter to God. एक छोटे से हिल पे एक छोटा सा घर होता है जहाँ से बहुत ही अच्छा ब्यूटीफुल व्यू दिखता है। ये घर एक Lencho नाम के फार्मर का होता है। इस फार्मर की क्रॉप फील्ड्स होती हैं और वो दुआ करता है कि किसी तरह बारिश हो जाए ताकि उसकी क्रॉप फील्ड को कुछ फ़ायदा हो, उनको पानी मिल जाए। उसके बाद वो खाना खाने के लिए घर जाता है और कुछ देर बाद बाहर देखता है तो तेज़ तेज़ हवाएं चलने लगती हैं। अब वो थोड़ा सा परेशान होने लगता है और फिर थोड़ी देर बाद बहुत ही तेज़ तेज़ hailstorm मतलब ओले गिरने लगते हैं। अब उसकी परेशानियां बढ़ जाती हैं और उसकी फसल खराब होने लगती है। उसके बच्चे जो होते हैं वो रेनिंग और ये hailstorm को गिरते हुए देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, लेकिन हमारा जो Lencho होता है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा होता है। उसके बाद hailstorm रुकती है तो वो देखता है कि सारी जो इसकी फसल है वो एकदम ख़राब हो चुकी है, एकदम ख़त्म हो चुकी है। और फिर वो कहता है कि इतना नुकसान तो झुंड में आए हुए इंसेक्ट भी नहीं करते जितना इन बारिश ने कर दिया हमें। लेकिन अभी भी उसके पास एक होप होती है और वो ये होती है कि वो गॉड को एक लेटर लिखता है। उस लेटर में वो लिखता है कि मुझे पैसों की ज़रूरत है, मेरी फैमिली को पैसों की ज़रूरत है, क्योंकि बारिश की वजह से मेरी सारी जो है फसल ख़राब हो चुकी है, तो मुझे हंड्रेड पेसोस चाहिए। अब पेसोस एक करेंसी है, तो उसको हंड्रेड पेसोस चाहिए ताकि वो अपनी फैमिली और वो नया क्रॉप उगा सके। तो ये वो लेटर में लिखता है, उसके बाद वो पोस्ट कर देता है। अब पोस्टमैन ये लेटर को पढ़ने के बाद काफ़ी ज़्यादा हंसता है कि ऐसा कौन लिखता है, गॉड को लेटर कौन भेजता है, और ऐसे नाम और इस टाइप का एड्रेस तो उसने पहले कभी देखा भी नहीं होता है। उसके बाद वो ये लेटर लेकर अपने पोस्ट मास्टर के पास जाता है, जहाँ पे पोस्ट मास्टर भी काफ़ी ज़्यादा हंसता है, लेकिन उसके बाद वो सीरियस हो जाता है क्योंकि वो सोचता है कि अगर ये लेटर किसी ने लिखा है गॉड को तो उसको सच में कुछ पैसों की ज़रूरत होगी, वो काफ़ी ज़्यादा परेशान होगा। अब ये पोस्ट मास्टर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आदमी होता है, तो वो सोचता है कि चलो इसकी हम मदद ही कर देते हैं। तो वो अपनी सैलरी में से और कुछ कुछ एम्प्लॉयज़ से मांग कर किसी तरह सौ तो नहीं लेकिन हाँ सत्तर पैसों वो लोग किसी तरह जमा करते हैं और पोस्ट के अंदर डाल देते हैं और उसमें सिर्फ लिखते हैं एक वर्ड गॉड। उसके बाद संडे आता है और हमारा Lencho जो है वो आता है और उसको पूरा बिलीव होता है कि हाँ गॉड की तरफ से रिप्लाई ज़रूर आया होगा। उसके बाद वो अपने पोस्ट को खोलता है, उसके खोलने के बाद उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि उस पर सौ की जगह सिर्फ सत्तर पैसों ही होते हैं। तो वो डिसाइड करता है कि वो लेटर लिखेगा एक और गॉड को। तो फिर वो लेटर में लिखता है कि जो है मैंने आपसे सौ पेसोस मांगे थे लेकिन आपने सिर्फ सत्तर ही भेजे और मेरा और मेरी फैमिली का इसमें गुजारा नहीं हो पाएगा, तो अगली बार से प्लीज़ मुझे ना पूरे पैसे भेजना। और वो ये भी कहता है कि हाँ अगली बार से आप लोग पोस्ट के जरिए से मुझे पैसे मत भेजना, क्योंकि मुझे लगता है कि ये जो एम्प्लॉयज़ हैं यहाँ के पोस्ट ऑफिस के, ये लोग मेरा पैसा चुरा लेते हैं। और इसी के साथ हमारी कहानी खत्म हो जाती है। लेकिन आखिरी में हमने ये ज़रूर देखा कि जिन्होंने उसकी मदद की ये उन्हीं को दोषी ठहरा रहा था।